प्रारंभिक शिक्षा में डिप्लोमा पाठ्यक्रम संख्या 501 के ब्लॉक एक में आप सभी का स्वागत है। आज के इस अंक में हम वैदिक काल में प्रचलित शैक्षिक प्रविधियों पर प्रकाश डालेंगे और जानने का प्रयास करेंगे कि समय के साथ इसके स्वरूप में किस तरह का बदलाव आया। इस अंक में हमारा प्रयास ये भी जानने का होगा कि प्राचीन भारतीय शिक्षा प्रणाली में गुरु की क्या अवधारणा थी, उसके क्या दायित्व थे और उस समय गुरुकुल किस तरह का हुआ करता था। इतिहास के पन्नों को पलटें तो हमें पता चलेगा कि वैदिक काल में भी शिक्षा का महत्व काफ़ी था और पुरुष और महिला दोनों को शिक्षा के समान अधिकार प्राप्त थे। दूसरे शब्दों में भारतीय शिक्षा के इतिहास में हमें भारतीय सभ्यता के इतिहास की भी झलक मिलती है, जो निरंतर विकासशील रही है। अगर हम विश्लेषण करें तो पाएँगे कि प्राचीन भारतीय शिक्षा व्यवस्था का आधार समकालीन विश्व के शिक्षा व्यवस्था में उत्कृष्ट था। शिक्षा के संदर्भ में भारत विश्वगुरु कहलाता था। विद्वानों ने शिक्षा को प्रकाश स्रोत, अंतर्दृष्टि, अंतर्ज्योति, ज्ञान चक्षु और तीसरा नेत्र जैसी उपमाओं से विभूषित किया और माना कि जिस तरह अंधकार को दूर करने का साधन प्रकाश है, उसी तरह संशय और भ्रम को दूर करने का साधन शिक्षा है। वास्तव में शिक्षा को स्व उत्थान की एक प्रक्रिया समझी जाती है, जो जीवन प्रयत्न चलती रहती है और शिक्षा का अंतिम लक्ष्य वासनाओं और तृष्णा से मुक्ति पाना होता है। भर्तृहरि ने नीति शतक में इसे और स्पष्ट किया और कहा कि शिक्षा के बिना मानव पशु समान है। शिक्षा का उद्देश्य सांसारिक कामकाजों के संपादन में व्यक्ति की कुशलता बढ़ाने में या इसके अलावा इसके द्वारा पांडित्य की प्राप्ति करना, स्वयं तथा ब्रह्म विश्व को समझना भी था। आध्यात्मिकता, चरित्र निर्माण, संस्कृति का सृजन, परीक्षण और प्रसारण भी शिक्षा के उद्देश्यों में शामिल थे। निम्न स्तर की शिक्षा दैनिक सांसारिक जीवन से संबंधित कार्यकलापों से जुड़ी थी तो उच्च शिक्षा के अंतर्गत व्याकरण, इतिहास, पौराणिक कथाएँ, वेद, तर्कशास्त्र, राज्यतंत्र, युद्ध कला, ललित कला का गहन अध्ययन था, जिनका अंतिम लक्ष्य आत्मानुभूति था। जहाँ तक प्राचीन भारतीय शिक्षा प्रणाली का प्रश्न है तो वो गुरुकुल परंपरा पे आधारित थी। गुरुकुल का शाब्दिक अर्थ है गुरु का परिवार।
गुरुकुल की तुलना आधुनिक युग के बोर्डिंग विद्यालय से की जा सकती है, जहाँ गुरुओं का स्थान काफ़ी महत्वपूर्ण था। उस समय शिक्षा का प्रारंभ उपनयन संस्कार से होता था। राज्य की ओर से शिक्षा का प्रबंध नहीं था, अपितु गुरु अपने घरों अथवा आश्रमों में निःशुल्क शिक्षा प्रदान करते थे। विद्यार्थियों को गुरु के पास ही रहना पड़ता था। वो प्रत्येक प्रकार से गुरु की आज्ञा का पालन करते थे, उनकी सेवा करते थे, भिक्षा मांग कर लाते थे और शिक्षा समाप्त होने पर गुरु को स्वेच्छा से गुरु दक्षिणा देते थे। स्त्री पुरुष दोनों ही शिक्षा प्राप्त कर सकते थे और विद्वान स्त्रियाँ शिक्षा प्रदान भी करती थी। धार्मिक और नैतिक शिक्षा प्रधान थी। स्वाध्याय, प्राणायाम और शारीरिक परिश्रम पर बल दिया जाता था। साधारणतः शिक्षण काल बारह वर्ष का था। इस काल में आर्यों को लेखन और लिपि का ज्ञान हो गया था, परंतु शिक्षा अब भी मौखिक ही दी जाती थी। शिक्षा में वाद विवाद प्रणाली का भी महत्वपूर्ण स्थान था। गुरुकुल शिक्षा प्रणाली की सबसे उल्लेखनीय विशेषता ये थी कि यहाँ सभी वर्ग, जाति, संप्रदाय के छात्रों को नामांकन का समान अवसर दिया जाता था। विद्यार्थी एक निश्चित अध्ययन अवधि के लिए गुरु के साथ रहते थे, जिससे उनके अंदर विनम्रता और समाज के प्रति कृतज्ञता जैसे गुणों का विकास होता था। गुरुकुल का संरक्षक गुरु हुआ करता था और वो अपने सभी विद्यार्थियों के साथ एक समान व्यवहार करते थे। उस समय किसी भी प्रकार का शुल्क लेना वर्जित था और विद्यादान को सबसे बड़ा दान समझा जाता था। हालाँकि अध्ययन उपरांत विद्यार्थी गुरुकुल छोड़ते समय गुरु को सम्मान स्वरूप कुछ दान भी दिया करते थे, लेकिन गुरुकुल में विद्यार्थियों के अध्ययन और जीविकोपार्जन के लिए राजाओं और समाज के धनाढ्य व्यक्तियों द्वारा कुछ राशि दान की जाती थी। इसके अतिरिक्त गुरुकुल चलाने के लिए भिक्षाटन की परंपरा का भी उल्लेख मिलता है। गुरुओं का स्थान समाज में काफ़ी सर्वोच्च था। उनके स्वार्थहीन भाव के कारण राजा भी गुरुओं का सम्मान करते थे। गुरु की उत्कृष्ट विशेषज्ञता और उच्च आध्यात्मिक ज्ञान के कारण उनका आदर माता पिता से भी बढ़कर होता था। बल्कि उल्लेख ये भी है कि गुरु का दर्जा देवताओं से भी बढ़कर था। विद्वता, ज्ञान और आध्यात्मिकता का प्रतीक गुरु का कद एक संस्था के रूप में समझा जाता था, जो अपनी विद्वता और बलिदान का प्रतीक हुआ करता था। यही कारण है कि प्राचीन भारतीय शिक्षा प्रणाली की ख्याति पूरे विश्व में थी और उस समय दूसरे देशों के विद्यार्थी भारत में शिक्षा ग्रहण करने आते थे। इस दौरान गुरुकुल में जब संख्या से ज़्यादा विद्यार्थियों का प्रवेश मिल जाता था तो गुरु अपने पुराने शिष्यों जो अध्यापन कार्य में रुचि रखते थे, को अध्यापन अधिगम प्रक्रिया में सम्मिलित करते थे। इसके दो फ़ायदे हुए। एक तो पुराने विद्यार्थियों को गुरु के प्रत्यक्ष पर्यवेक्षण में अध्यापन के प्रशिक्षण का अवसर प्राप्त हुआ और दूसरा शिक्षा तंत्र में मॉनिटरिंग प्रणाली का विकास हुआ। वास्तव में मॉनिटरिंग प्रणाली का विकास प्राचीन भारतीय शिक्षा का एक बड़ा योगदान है। इसके अंतर्गत गुरुपुत्र या गुरु का कोई योग्य वरिष्ठ विद्यार्थी छोटी कक्षा के विद्यार्थियों को पढ़ाता था। हालाँकि बाद के वर्षों में विशेष रूप से मनु काल के दौरान जब समाज में वर्ण व्यवस्था का विकास हुआ तो सिर्फ़ ब्राह्मण पुत्र को ही गुरु बनाया जाने लगा, जबकि वास्तव में गुरु की नियुक्ति के लिए वही व्यक्ति पात्र हुआ करता था जिसके अंदर आदर का भाव हो, विषयों का विशेषज्ञ हो और आध्यात्मिक रूप से प्रबुद्ध हो। साथ ही विद्यार्थियों के साथ एक अध्यापक माता पिता विद्वान, धर्म प्रचारक, एक दार्शनिक और पथ प्रदर्शक जैसी भूमिका संपादित करने में निपुणता हो। गुरु और विद्यार्थियों का आंतरिक संबंध एक पिता पुत्र जैसा हुआ करता था। गुरु का दायित्व ये भी था कि वो अपने शिष्यों की व्यक्तिगत आवश्यकताओं की पूर्ति करे, उनके शैक्षणिक, बौद्धिक और आध्यात्मिक विकास पर गुरु की पैनी नज़र हुआ करती थी। गुरु इस बात का निर्णय लेते थे क्या अमुक विद्यार्थी का विकास हो रहा है कि नहीं और वो कितना संतोषप्रद है। यही कारण है कि उपनिषद में गुरु शिष्य संबंध की और अधिक व्याख्या की गई और उल्लेख मिलता है कि अध्येता अध्यापक के चरणों में बैठकर विद्यार्जन करता था। अध्यापन मूलतः गुरु और शिष्यों के बीच का मौखिक संवाद हुआ करता था। हालाँकि अध्यापन कार्य के दौरान व्याख्यान, प्रवचन वाद विवाद विवेचना, सस्वर पठन और पुनरावृत्ति जैसी दूसरी अध्यापन विधियों का भी सहारा लिया जाता था। आधुनिक शिक्षा प्रणाली की भांति उस समय कोई औपचारिक परीक्षा नहीं हुआ करती थी और न ही कोई डिग्री या सर्टिफिकेट दिए जाते थे, बल्कि उस समय दीक्षांत समारोह का आयोजन गुरु द्वारा किया जाता था, जिसमें गुरु ये घोषणा करते थे कि अमुक विद्यार्थी ने अनुबद्ध अध्ययन की पूर्ति के पश्चात स्नातक की उपाधि धारण कर ली है। घोषणा के पश्चात गुरु उस विद्यार्थी को एक विद्वता मंडली के सम्मुख पेश करता था, जो उस विद्यार्थी से प्रश्न पूछ सकते थे। साथ ही विद्यार्थी को ये कहा जाता था कि वो वाद विवाद कर अपनी योग्यता और विद्वता का परिचय दे। मूल्यांकन का स्वरूप सतत तथा व्यापक था। उन्हीं विद्यार्थियों को विषय विशेष में पांडित्य और विद्वान के रूप में स्वीकार किया जाता था, जो प्रश्न उत्तर के चरण और वाद विवाद चरण में अपनी योग्यता सिद्ध करते थे। विद्यार्थी और गुरु एक दूसरे की स्वायत्तता का सम्मान भी उस समय करते थे। एक तरफ़ विद्यार्थी को इस बात की आज़ादी थी कि वो अपना रुचिकर विषय चुन सकता था, उसे इस बात की भी स्वतंत्रता थी कि वो किसे अपना गुरु माने। वहीं दूसरी तरफ़ गुरु के पास ये भी विशेषाधिकार था कि वो अमुक विद्यार्थी को अपना शिष्य बनाने की अनुमति देता है या नहीं। ये शिक्षा प्रणाली और गुरुकुल की परंपरा आगे चलकर इतनी लोकप्रिय हुई कि सम्राट अशोक के शासनकाल में मठों और मंदिरों में उच्च शिक्षा केंद्रों के रूप में शैक्षिक संस्थाओं को औपचारिक रूप से स्थापित किया गया। आगे चलकर इसके स्वरूप में और विस्तार हुआ और फिर ये आवासीय विश्वविद्यालय बन गए, जहाँ गुरु और विद्यार्थियों का समूह हर समय ज्ञान की खोज, उसके सृजन, संरक्षण और प्रसारण और शोध कार्यों में लगे रहते थे। इसकी लोकप्रियता का अंदाज़ा इसी बात से लगाया जा सकता है कि प्राचीन शिक्षा प्रणाली की तर्ज पर आज भी विश्वविद्यालयों में अध्यापन, शोध और प्रसारण पर बहुत ज़ोर दिया जाता है। समय के साथ प्राचीन भारतीय शिक्षा प्रणाली की लोकप्रियता देश विदेशों में होने लगी। तक्षशिला, नालंदा, विक्रमशिला, वल्लभी, नाडिया, कांची, बनारस जैसे उच्च शिक्षा केंद्रों की ख्याति पूरे विश्व में थी। बाद में अयोध्या, प्रयाग, मिथिला भी शिक्षा के उच्च केंद्र बने। यही कारण था कि विदेशों से अध्ययन करने वाले छात्रों की संख्या इतनी बढ़ गई कि अब गुरुकुल में प्रवेश प्रवेश परीक्षाओं के माध्यम से होने लगे। आगे चलकर मध्यकालीन इस्लामी शिक्षा देने की परंपरा शुरू हुई। दरअसल भारत में मुस्लिम राज्य की स्थापना होते ही इस्लामी शिक्षा का प्रसार होने लगा। फारसी जानने वाले ही सरकारी कार्यों के योग्य समझे जाने लगे। बादशाहों और अन्य शासकों की व्यक्तिगत रुचि के अनुसार इस्लामी आधार पर शिक्षा दी जाने लगी। इस्लाम के संरक्षण और प्रसार के लिए मस्जिदें बनती गईं, साथ ही मकतबों, मदरसों और पुस्तकालयों की स्थापना होने लगी। मकतब में दरअसल निम्न स्तर की शिक्षा दी जाती थी, वहीं मदरसे उच्च शिक्षा के केंद्र थे। मकतब और मदरसों पर आधारित इस्लामी शिक्षा के अंतर्गत दरअसल मौलवियों द्वारा विद्यार्थियों को इस्लाम धर्म के बारे में बताया जाता था, जो कि इस्लाम के धार्मिक ग्रंथ कुरान पर आधारित था। साथ साथ इतिहास, साहित्य, व्याकरण, तर्कशास्त्र, गणित, कानून इत्यादि की पढ़ाई होती थी। सरकार शिक्षकों को नियुक्त करती थी। अध्यापन फारसी के माध्यम से होता था। अरबी मुसलमानों के लिए अनिवार्य पाठ्य विषय था। छात्रावास का प्रबंध किसी किसी मदरसे में होता था। विद्यार्थियों को छात्रवृत्ति भी मिलती थी। अनाथालयों का संचालन होता था। शिक्षा निःशुल्क थी। हस्तलिखित पुस्तकें पढ़ी और पढ़ाई जाती थी। प्राचीन और मध्यकाल के शिक्षा प्रणाली में समय के साथ और बदलाव हुआ, जब सत्रहवीं शताब्दी आते आते ईस्ट इंडिया कंपनी का भारत में प्रवेश हुआ। हालाँकि ये कहने में कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी कि आज की आधुनिक शिक्षा प्रणाली ने प्राचीन शिक्षा प्रणाली के कई अवयवों को स्वीकार किया। मॉनिटरिंग प्रणाली की बात हो या समाज में गुरुओं का आदर भाव, ये कहीं न कहीं प्राचीन भारतीय शिक्षा प्रणाली की ही विरासत है। दूसरे शब्दों में वर्तमान शिक्षा प्रणाली की नींव प्राचीन शिक्षा प्रणाली के भांति अध्यापकों की नियुक्ति के समय आज भी ये देखा और परखा जाता है कि वो कितना अभिव्यक्तिशील है, उसकी सोच प्रभावशाली और सकारात्मक है कि नहीं। ये भी आशा की जाती है कि अध्यापक एक अच्छा श्रोता हो, विश्वसनीय, व्यवस्थित, संगठित, आत्मविश्वासी, रचनात्मक और संवेदनशील विचार वाला हो, उसका व्यवहार प्रीतिकर हो, मन से प्रतिबद्धता हो और रचनात्मक विचारों वाला हो। कुल मिलाकर वैदिक काल की शिक्षा में गुरुकुल प्रणाली का प्रभाव काफ़ी रहा। मध्यकाल के दौरान भी गुरुकुल परंपरा के स्वरूप में कोई बड़ा परिवर्तन नहीं आया। इस दौरान मदरसों में इस्लामी शिक्षा की शुरुआत हुई। मध्यकाल के अंत में मिशनरियों के आगमन के बाद बेसिक शिक्षा की प्रचार प्रसार शुरू हुआ और ये सिलसिला तब तक चलता रहा जब तक कि भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी का आगमन नहीं हुआ। हम आपको अपने अगले अंक में बताएँगे कि वैदिक और मध्यकाल के बाद ब्रिटिश काल में भारतीय शिक्षा प्रणाली में क्या बदलाव हुआ। साथ ही प्रकाश डालेंगे कि सूचना और प्रौद्योगिकी के विकास के बाद शिक्षा प्रणाली में क्या परिवर्तन आए। क्या हमारा शिक्षा तंत्र बदलते परिवेश में स्वयं को ढाल पा रहा है? जानेंगे अपने अगले अंक में। तब तक के लिए नमस्कार।